नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के बारे में। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जिन्होंने भी आवेदन किया था नया, उन सभी के लिए यहाँ पर एक नया आदेश आ चुका है। इसी की जानकारी आपको देने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर सभी के लिए खुशखबरी आ चुकी है दोस्तों, और यहाँ पर एक जो है उनको ज़रूरी काम है वो भी करना अनिवार्य है। तो यहाँ पर आदेश में क्या क्या जानकारी दी गई है वो सभी जानकारी आपको बताने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, समस्त कलेक्टर मध्य प्रदेश, आयुक्त भू अभिलेख मध्य प्रदेश का यहाँ पर ये जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत का आवेदन है, इस आवेदन में क्या क्या जानकारी दी गई है और यहाँ पर इसमें जो जानकारी दी गई है दोस्तों, वो यहाँ पर जो जिन्होंने नए रजिस्ट्रेशन किए थे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में, उन सभी के लिए यहाँ पर एक बड़ी अपडेट है दोस्तों। क्योंकि यहाँ पर जो सत्रहवीं किस्त थी, सत्रहवीं किस्त के बाद जिन्होंने अपना आवेदन किया था उन सभी के लिए यहाँ पर जो एक आदेश आया है, इसी में उनको बड़ी अपडेट दी गई है और उनके लिए खुशखबरी की भी बात है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाले हैं और यहाँ पर जो अट्ठारहवीं किस्त है दोस्तों, वो आपको पाँच अक्टूबर को आने वाली है। जिसको सत्रहवीं किस्त मिली थी उन सभी किसानों को अट्ठारहवीं किस्त भी मिलेगी और उसी के साथ में यहाँ पर जिन्होंने अपना नया आवेदन किया था उनके लिए एक आदेश आ चुका है। अब उनको यहाँ पर क्या करना होगा तब जाके उनको अट्ठारहवीं किस्त मिलेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अट्ठारहवीं किस्त पाँच अक्टूबर 2024 को आने वाली है। उससे पहले सभी किसान भाइयों को यहाँ पर एक आदेश के माध्यम से सूचित किया जाता है, तो उसी की जानकारी आपको देने वाले हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, बताते पूरी जानकारी। उससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको आगे भी हर प्रकार के ऐसे नए नए वीडियो देखने को मिलते रहे। तो चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का। जिन्होंने अपना नया आवेदन किया था उन सभी किसानों को अब क्या करना होगा और उनको ये किस्त मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो जानकारी यहाँ पर आप देख लीजिए। दोस्तों यहाँ पर ये आदेश देख सकते हैं इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस को आया हुआ है और यहाँ पर इसका विषय देख सकते हैं, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लंबित कार्यवाही, सेल्फ रजिस्ट्रेशन, ई केवाईसी, आधार बैंक खाता लिंकेज से निराकरण हेतु यहाँ पर आदेश जारी हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सेल्फ रजिस्ट्रेशन, मतलब यहाँ पर जिन्होंने अपना आवेदन किया था सेल्फ रजिस्ट्रेशन, उन सभी के लिए यहाँ पर जो है आदेश आया है दोस्तों। अब इसमें यहाँ पर क्या जानकारी दी गई है दोस्तों, यहाँ पर क्या निर्देश दिए गए हैं वो यहाँ पर आप देख लीजिए। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो किस्त है अट्ठारहवीं किस्त, वो माह अक्टूबर 2024 प्रथम सप्ताह, मतलब यहाँ पर पाँच अक्टूबर को आपको आने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पर जिन्होंने अपना नया आवेदन किया था उनके लिए यहाँ पर क्या न्यूज़ है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे फर्स्ट में यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, कृपया पीएम किसान पोर्टल पर सेल्फ रजिस्ट्रेशन के लंबित प्रकरणों का निराकरण योजना के मापदंडों के अनुसार पात्र हितग्राहियों के लंबित सेल्फ रजिस्ट्रेशन का अनुमोदन किया जाए एवं अपात्र होने पर आवेदन का निरस्त किया जाए। यह कार्रवाई दिनांक 30 नौ 2024 तक की जा सकती है। उसके बाद यहाँ पर सारा पोर्टल पर जो नियत प्रक्रिया के माध्यम से ही हितग्राहियों के पंजीयन का निराकरण किया जाएगा। मतलब यहाँ पर जो किसान भाई ने अपना आवेदन किया था सेल्फ रजिस्ट्रेशन या फिर उन्होंने सत्रहवीं किस्त के बाद जो ये बीच में चार महीने हैं, उन चार महीनों ने अपना आवेदन अगर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में किया है तो उनका यहाँ पर जो है तीस नौ दो हज़ार चौबीस, मतलब यहाँ पर तीस सितंबर 2024 से पहले पहले सभी किसान भाइयों का जो आवेदन लंबित प्रकरण है उन सभी का निराकरण कर कर उनका जो आवेदन है उसको स्वीकृत किया जाएगा और जो अपात्र पाया जाता है उनका आवेदन यहाँ पर निरस्त भी कर दिया जाएगा। तो इसी के बीच में यहाँ पर सबको खुशखबरी की बात है, क्योंकि यहाँ पर जो 5 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की किस्त आने वाली है, उससे पहले ही यहाँ पर इन सभी किसानों के आवेदन को स्वीकृत किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सभी के लिए खुशखबरी की बात है कि यहाँ पर तीस नौ दो हज़ार चौबीस से पहले पहले सभी किसान भाइयों के जितने भी सेल्फ रजिस्ट्रेशन आवेदन थे उन सभी का यहाँ पर जो है निराकरण हो जाएगा और उनको सभी को अप्रूवल मिल जाएगा। तो इसी के बीच में यहाँ पर जो अट्ठारहवीं किस्त आने वाली है वो सभी को मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर तीस सितंबर 2024 से पहले ही सभी के आवेदन को अप्रूवल किया जाएगा जिन्होंने सेल्फ रजिस्ट्रेशन किया था या फिर उन्होंने आवेदन किया था दोस्तों। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अट्ठारहवीं किस्त सभी किसानों को मिलेगी, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठारहवीं इंस्टॉलमेंट पीएम किसान स्कीम की आपको यहाँ पर पाँच अक्टूबर 2024 को मिलने वाली है दोस्तों। दोस्तों कैसी लगी जानकारी, कैसा लगा वीडियो, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आप चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आगे भी हर प्रकार की ऐसे नई नई वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं इस तरह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।